हेलो एवरीवन, ये वीडियो होने वाली है विनेश फोगाट के ऊपर, ठीक है, जो आजकल काफ़ी सुर्खियों में है। जैसा कि आपको पता है, हमें उन्होंने गोल्ड मेडल जिताया पेरिस ओलंपिक्स में, लेकिन किसी कारणवश वो हमारे हाथ से चला भी गया, ठीक है। उनका डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे, जैसा कि उन्हें 100 ग्राम्स एक्सीड होने की वजह से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। वैसे हमेशा वो 53 केजी कैटेगरी में कम्पीट करती हैं, लेकिन अब की बार उन्होंने 50 केजी कैटेगरी में कम्पीट किया, ठीक है। और ऐसा नहीं कि उन्होंने कभी 50 केजी में कम्पीट नहीं किया है, उन्होंने काफ़ी बार किया भी है और बहुत बार उसमें भी मेडल हमें जिताया है। लेकिन देखो, हर बार इतना पॉसिबल नहीं होता है कि उनका वैसे जो वेट की रेंज रहती है वो 55 के अराउंड रहती है, ठीक है। तो काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है अपने वे, वेट को कट डाउन करके 50 के अराउंड लाने का, ठीक है। तो उन्होंने ट्राई किया बट नहीं हुआ। उन्होंने देखो 12 घंटे पूरा ट्राई किया है। जिस दिन मैच होने वाला था उससे पहले उनके पास 12 घंटे थे उस 100 ग्राम जो एक्स्ट्रा था उसे कम करने के लिए। 100 ग्राम नहीं था उस टाइम पे, थोड़ा ज़्यादा था, ठीक है। उन्होंने अपने हेयर भी चॉप करा दिए, अपना ब्लड डोनेट कर दिया, काफ़ी कुछ किया। पूरे टाइम उन्होंने कोई लिक्विड नहीं लिया, स्किपिंग करती रही, लेकिन फिर भी देखो जो होना होता है वो होकर रहता है। उन्होंने काफ़ी एफर्ट्स किए हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। लेकिन कहते हैं ना, कभी-कभी किस्मत की बात होती है, कभी-कभी बैड लक होता है। देखो अब इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है ओलंपिक गेम्स, ठीक है, तो वो ऐसे तो अलाउ नहीं कर सकते ना, चाहे हंड्रेड ग्राम ज़्यादा हो या कितना भी हो, उन्हें डिस्क्वालीफाई करना ही था, ठीक है। वो अपने रूल्स के अकॉर्डिंग सही थे, मैं उन्हें भी गलत नहीं बोलूँगी। लेकिन मैंने बहुत सारे ऐसे नेटिजन्स देखे जो कमेंट कर रहे हैं कि उसने 53 केजी में कम्पीट क्यों नहीं किया, सारी गलती तो विनेश की है, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो जो 53 केजी का कोटा था वो अंतिम पंघाल को मिल गया था, ठीक है, तो उसमें तो बिल्कुल भी विनेश फोगाट कम्पीट नहीं कर सकती थी। अगर उन्हें 50 केजी कोटा में खेलने का मौका मिला है वो भी इस वजह से क्योंकि अप्रैल में जो किर्गिस्तान में एशियन रेसलिंग ओलंपिक क्वालिफायर्स हुए थे उसमें उन्होंने 50 केजी कोटा सिक्योर कर लिया था, क्योंकि उस टाइम पे विनेश फोगाट ने दो ट्रायल दिए थे, एक 50 केजी वाला, एक 53 केजी वाला, ठीक है। तो जो 53 केजी वाला था वो तो सिक्योर कर लिया था अंतिम पंघाल ने, ठीक है, और जो 50 वाला था वो विनेश फोगाट को मिल गया था। तो जितने भी नेटिजन्स हैं, कमेंट करने से पहले एक बार ऐसा सोच लेना कि क्या हुआ होगा, ठीक है, इसके पीछे रीज़न क्या है, ना कि तुम कुछ रील्स देखकर ये जज कर लो कि किसकी गलती है और क्या होना चाहिए था, ठीक है। अब विनेश फोगाट अपने साथ खुद थोड़ी कुछ गलत करना चाहेंगी, वो भी चाहेंगे कि मैं सिक्योर रहूँ, उन्हें भी 53 केजी में खेलना था, लेकिन कभी-कभी जैसा हम चाहते हैं वैसा नहीं होता है और लाइफ काफ़ी देखो अनफेयर रहती है, ये काफ़ी पेनफुल था एक कोच और उसके रेसलर के लिए, बट कोई बात नहीं, लाइफ में ऐसा चलता रहता है। और आपको पता ही है Vinesh Phogat कितनी ब्रिलियंट रेसलर थी, तो उन्होंने काफ़ी इंडिया को गोल्ड जिताए हैं। कोई बात नहीं अगर एक नहीं आया तो, ठीक है। और जैसा कि आप सबको पता है, मैं एंड में ये भी बता देती हूँ कि उन्होंने अब रेसलिंग से रिटायरमेंट ले लिया है, अब वो रेसलिंग नहीं करेंगी। बेशक उन्होंने रेसलिंग से रिटायरमेंट ले लिया है, लेकिन a player is always a player, ठीक है, चाहे वो रेसलिंग में ही क्यों ना हो।